हेलो एवरीवन, मेरी आवाज़ आ रही है क्या? जरा बताइए एक बार, प्रॉपर है, क्लियर है आवाज़? तो हमारे साथ में वर्षा कुमारी जुड़ चुकी हैं, डीजे जुड़ चुके हैं, शिवशंकर जुड़े हैं, कुमार झा जुड़े हैं, लिखन जुड़े हैं, डीजे जुड़ी हैं, प्रिया जुड़ी हैं, है ना। काफ़ी सारे लोग क्लास को ज्वाइन कर चुके हैं। सभी लोगों को वेलकम है क्लास में। वंस अगेन आप सभी के सामने एक नया टॉपिक, एक अमेजिंग टॉपिक जो हर एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, राइट। चलो तो क्लास की शुरुआत करते हैं। Kavita good evening. Kavita, Jitendra Pandey, hello Jitendra, कैसे हो? सभी लोग आ गए भाई क्लास में। नमिता जुड़ चुकी हैं, प्रणाम नमिता भाई, कैसे हो? How are you, how are you, कैसे हैं, कैसे हैं सभी लोग? तो टॉपिक आज का बहुत ही ज़बरदस्त है। टॉपिक क्या है? Polymer, Detergent, इसके बाद क्या है? fertilizer. बहुत सारे टॉपिक एक साथ ले लिए मैंने, polymer, Detergent, fertilizer और थोड़ा सा पार्ट एक्सप्लोसिव का भी है। तो मतलब बहुत सारे मैंने एक साथ टॉपिक ले लिए हैं, धीरे धीरे करके सारे टॉपिक्स में करवा दूँ। क्लियर है भाई मेरे? क्लास की शुरुआत करें। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग सभी को। हाँ भैया, एफ बी आई जितने आई बी पता नहीं कौन कौन से एजेंट है, सभी लोगों को <laughs> गुड इवनिंग। ठीक है, चलो तो क्लास की शुरुआत करते हैं। देखो एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि पेपर का शेड्यूल क्या है, पेपर कब होंगे, कैसे होंगे, लगातार बच्चे पूछते रहते हैं। तो मैं एक बार फिर से आपको याद दिला देता हूँ कि जुलाई फर्स्ट या जुलाई के फर्स्ट वीक से सारे पेपर, जुलाई के फर्स्ट वीक से सारे पेपर अपने आप ही स्टार्ट हो जाएंगे और ये लगातार बहुत तेजी में चलेंगे। तो मैं एक आपको क्रोनोलॉजी थोड़ा बता देता हूं कि जुलाई के फर्स्ट वीक से, फर्स्ट वीक से दो पेपर की शुरुआत होगी। एक तो है ntpc का सेवेंथ फेज, राइट, और सीएचएसएल का जो बचा हुआ है, जो रिमेन बचा हुआ है सीएचएल का, कुछ ज्यादा नहीं बचा है, थोड़ा सा ही बचा था। तो ये पेपर सबसे पहले होंगे, जुलाई के फर्स्ट वीक में ही स्टार्ट हो जाएंगे ntpc का सेवेंथ फेज और सीएचएसएल की जो शिफ्ट बाकी बची थी वो वाली। इसके बीच में दिल्ली पुलिस का जीडी का एग्जाम भी होना है, जो भी बहुत जरूरी एग्जाम्स है, तो सुनने में आ रहा है ये एग्जाम भी बीच में होगा। उसके बाद मिड, मिड जुलाई या फिर जुलाई लास्ट से या फिर लास्ट जुलाई से आपका Group D स्टार्ट होगा। कौन सा स्टार्ट होगा? Group D स्टार्ट होगा और इसी बीच में सीजीएल का एग्जाम भी आपका होना है, राइट। ये जो Group D है अक्टूबर तक चलेगा और मिड ऑफ अक्टूबर या नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका cbt 2 का पेपर होगा। जो अभी ntpc cbt 1 हुआ है उसका cbt 2 का पेपर होगा। तो आप समझ लीजिए कि आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है, लगभग पाँच सात दिन बचे हैं। अगर इन पाँच सात दिन में भी अगर आप नहीं जाग पा रहे हो तो मैं आपको क्या ही बताऊं। कहते हैं कि जो इंसान सोया हुआ होता है उसे जगाया जा सकता है, जो इंसान जाग रहा है उसे नहीं जगाया जा सकता। आप लोग तब भी सीरियस नहीं होते जब एकदम नजदीक आ जाती हैं सारी चीजें तब आप लोग सीरियस होते हैं। तो क्लास की शुरुआत करते हैं। क्लास में हम बहुत ही बेसिक बेसिक चीजें पढ़ते चलेंगे। देखो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे fertilizer क्या होते हैं, उर्वरक क्या होते हैं। तो ये चीज मैंने बहुत बार बताई है आप सभी को fertilizer के बारे में, उर्वरक के बारे में। उर्वरक दो टाइप के हैं, एक तो है ऑर्गेनिक उर्वरक। ऑर्गेनिक उर्वरक क्या होते हैं? वो उर्वरक, वो सारे fertilizer जो नेचर में किसी किसी वजह से बनाए गए, किसी तरीके से बनाए गए। जैसे कि गोबर। गोबर क्या है? एक ऑर्गेनिक fertilizer है। जैसे कि घास वगैरह, ये भी क्या है? एक ऑर्गेनिक fertilizer है। जैसे कि जो केचुआ बनाती है, ह्यूमस कहते हैं इसे, ह्यूमस मिट्टी कहते हैं, तो जो ह्यूमस की मिट्टी है वो भी क्या है? ऑर्गेनिक fertilizer है, राइट। तो ये सभी जो चीजें हैं वो किसमें आते हैं? ऑर्गेनिक सब्सटेंस में आते हैं, ऑर्गेनिक fertilizer में आते हैं। लेकिन कुछ fertilizer ऐसे हैं जिन्हें हम बनाते हैं, और बनाने के लिए मुख्यतः तीन fertilizer आपको याद रखना है, एनपीके, एनपीके। आज जो क्लास टॉप करेगा उसे एक पैकेट व्हील सर्फ एक्सेल और एक बोरी यूरिया खाद भेजेंगे। <laughs> हाँ ये कर देंगे, चलो ये हम कर देंगे, जो आपने कहा ये हम कर देंगे। <laughs> ठीक है, एक यूरिया खाद की भेज देंगे, एक सर्फ एक्सेल भेज देंगे, और क्या बताया उसने <laughs> और एक, एक जो है वो पॉलीथीन भेज देंगे, क्योंकि वो भी तो पढ़ा रहे हैं ना, polymer भी तो पढ़ाना है। तो एनपीके, एन से हो गया नाइट्रोजनस fertilizer, पी से हो गया फास्फोरस और के से हो गया पोटेशियम, राइट। तो तीन fertilizer मुख्य रूप से होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और, और पोटेशियम। अब nitrogen, calcium nitrate, right, magnesium nitrate, है ना, नाइट्रोजन सल्फेट, ये इन सभी में आता है। इसमें भी ये तीनों आते हैं, इसमें भी ये तीनों आते हैं और इसमें भी ये तीनों आते हैं। कहने का मतलब ये है कि नाइट्रोजन के कैल्शियम के साथ में जो कंपाउंड बनेगा, मैग्नीशियम के साथ में जो कंपाउंड बनेगा, सल्फर के साथ में जो कंपाउंड बनेगा, उनसे उर्वरक बनाया जाता है, उनसे हम उर्वरक बनाते हैं। अब अगर हम देखें तो नाइट्रोजन के कौन-कौन से उर्वरक fertilizer होते हैं, तो पहला है यूरिया, दूसरा है अमोनियम सल्फेट, तीसरा है कैल्शियम नाइट्रेट और चौथा है कैल्शियम साइनाइड। ठीक है, ये सारे के सारे किससे? नाइट्रोजन से। वहीं फास्फोरस की हम बात करें तो फास्फोरस का केवल एक ही सल्फेट होता, एक ही बड़ा उर्वरक है जिसे हम कहते हैं सुपर फॉस्फेट। इसके बारे में कहा जाता है कि ये हड्डियों के चूरे से बनाया जाता है। क्या होता है? हड्डियों का जो चूरा होता है उससे इसे बनाया जाता है, जिसे हम सुपर फॉस्फेट कहते हैं। भाई पोटेशियम की अगर हम बात करें तो पोटेशियम से आ जाता है हमारा क्लोराइड, नाइट्रेट और सल्फेट। मतलब पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम नाइट्रेट और पोटेशियम सल्फेट, ये तीनों की तीनों बनाए जाते हैं मुख्य रूप से पोटेशियम के द्वारा। बात समझ में आ गई। अब हमारे प्रश्न की शुरुआत होती है। पहला प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा, the chemical formula of urea, urea का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? कमेंट करेंगे फटाफट। यूरिया का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? सबसे पहला आंसर अभिषेक पांडे आज आ गया लाइक करने। चलो भाई आज आ गए तुम लाइक करने। ऋषभ ने डी दिया है, शिवशंकर बी दे रहे हैं, दो बच्चों ने भी आंसर दिया है, ऋषभ और शिवशंकर। प्रिया, प्रिया, प्रिया ने डी दिया है, ऋषभ ने डी दिया है। डीजे कह रहे हैं कि एन एच फोर सी ओ होगा। अच्छा भाई बी डी आंसर दे रहे हैं, प्रियंका डी आंसर दे रही हैं। Live from the marriage hall, अरे वाह यार <laughs> बहुत ही अच्छा, दिल जीत लिया लड़के ने। तो यूरिया का केमिकल फॉर्मूला होता है एन एच फोर का होल ट्वाइस सी ओ। क्या होता है? एन एच फोर इसका होल ट्वाइस और सी ओ, ये यूरिया का फॉर्मूला। ये क्या होता है? ये यूरिया का फॉर्मूला होता है। अगर हम बात करें तो यूरिया का मुख्य कार्य फसलों को नाइट्रोजन की पूर्ति करना, जितनी नाइट्रोजन कमी होगी इसे पूरा कर देगा, और सबसे ज्यादा हम नाइट्रोजन का उपयोग करते हैं, नाइट्रोजीनियस है, ठीक है। दूसरा, इसमें नाइट्रोजन जो है वो 46% होती है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। और ये पहला कार्बनिक यौगिक है जो प्रयोगशाला में बनाया गया था। ये चीज भी याद रखना, अगर कभी पूछ लिया जाए कि पहला ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है जो प्रयोगशाला में बनाया गया, तो urea was the first organic compound जिसे किसी प्रयोगशाला में बनाया गया। एन एच फोर का होल ट्वाइस सी ओ, ठीक है, एन एच फोर का whole twice C O, this will be the right answer. अगला प्रश्न, which of the following is also used as the bio fertilizer? इनमें से किसका उपयोग बायो fertilizer के रूप में किया जाता है? बायो fertilizer के रूप में किया जाता है, बताइए क्या आंसर होगा भाई? इनमें से किसका उपयोग बायो fertilizer के रूप में किया जाता है? अरे यार कोई बात नहीं, ठीक है भैया प्रणाम ललित, तुम डेली क्लास नहीं कर रहे हो आजकल ललित? कभी कभी आते हो, कभी कभी गायब हो जाते हो। तो आंसर क्या होगा? Ammonia is the right answer.
बायो fertilizer के रूप में किसका उपयोग करते हैं? अमोनिया का उपयोग करते हैं। B is the right answer. जो लोग आंसर बी दे रहे हैं वो सबका आंसर सही है, और जो डी आंसर दे रहे हैं वो सबका आंसर गलत है, राइट। यूरिया अभी मैंने बताया ये केमिकली बनाया गया, बायो fertilizer नहीं है, बनाया गया है। यूरिक एसिड ये भी बनाया गया है, नाइट्रेट ये तो ऑलरेडी है। तो अमोनिया जो है वो, वो ऑलरेडी बनाई जाती है, इसे हम क्या कहते हैं? जीवाणु खाद कहते हैं, क्योंकि जो अमोनिया है वो जीवाणुओं के द्वारा बनाई जाती है। बहुत सारी जीवाणु हैं, जैसे कि राइजोमियम है, एजिटोबैक्टर है, है ना, एजोस्पिरिलियम है, जैसे जीवाणु नील हरित शैवाल के द्वारा वायुमंडल में नाइट्रोजन को अमोनिया में बदलकर इसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। बात समझ में आई? वायुमंडल में नाइट्रोजन को इन बैक्टीरिया के द्वारा नाइट्रोजन साइकिल में अमोनिया में परिवर्तित किया जाता है, जिसके द्वारा, जिसके बाद इस अमोनिया का उपयोग पौधे करते हैं जैव उर्वरक के। अगला प्रश्न, calcium salt use as the fertilizer is. आपको बताना है कि कैल्शियम का कौन सा सॉल्ट fertilizer के रूप में उपयोग किया जाता है। अभी मैंने इसका आंसर आपको बताया था, अभी जस्ट मैंने इसका आंसर, सभी का आंसर गलत था। ब्लू ग्रीन एल्गी बिल्कुल सही है, ब्लू ग्रीन एल्गी में करते हैं, और लाइक भी करते चलो, अभी लाइक बीस है, तीस तो पहुंचा दो फटाफट। कविता, प्रिया, चंद्रकांता सभी लोग लाइक करें। ललित, डीजे ने डी आंसर दिया है, कैल्शियम सल्फेट बता रहे हैं, ललित भी डी बता रहे हैं, सत्यनारायण रे डी बता रहे हैं, प्रिया डी बता रही है, <laughs> प्रियंका डी बता रही हैं, जितेंद्र डी बता रहे हैं। सर मॉर्निंग में क्लास करते करते मेरा नेट खत्म हो गया था, छः छः, अ, सिक्स मॉम में आया था। अच्छा ठीक है, गलत है। राइट आंसर है कैल्शियम साइनाइड। आप जरा ध्यान से देखो, मैंने आपको ये चीज यहाँ पे बताई थी, राइट। आप जरा ध्यान से देखो, मैंने ये चीज आपको पहले बताई थी कि कैल्शियम का एक ही है, एक तो है कैल्शियम का साइनाइड और एक है कैल्शियम का नाइट्रेट, यही दोनों कैल्शियम के हैं। अब इसमें देखो आप कि कैल्शियम का यहां पर नाइट्रेट तो दिख नहीं रहा है कहीं पे। कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फलों को पकाने वाली गैस है। कैल्शियम कार्बाइड जो होती है ये फलों को पकाने में इसका उपयोग किया जाता है, right. Calcium carbonate normal body के अंदर होता है, क्या ना, कैल्शियम सल्फेट, राइट आंसर। ये कैल्शियम सल्फेट इसे क्या कहते हैं? Blue petrol, copper sulphate, blue petrol. ये क्या होता है? जिप्सम होता है, C A S O four, right. तो कहने का मतलब क्या होगा? कैल्शियम साइनाइड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो उर्वरक कृषि में उपज बढ़ाने के लिए प्रयुक्त रसायन होते हैं, इनमें उर्वरक पेड़ पौधे की वृद्धि के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है, जिसमें मुख्य रूप से कैल्शियम किसका उपयोग होता है? साइनाइड का उपयोग किया जाता है। Which of the following is not a nitrogenous fertilizer? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा नाइट्रोजीनियस fertilizer नहीं है। इनमें से ऐसा कौन सा fertilizer है जिसमें नाइट्रोजन का उपयोग नहीं करता है?
एक गलत आंसर देता है सब गलत देने लग जाते हैं। अब इसे ध्यान से पढ़ो, कॉज किसमें नाइट्रोजन नहीं है, किसमें नाइट्रोजन नहीं है। जिसने मेरी शुरुआत की एक दो स्लाइड देखी है उसे सब सारे आंसर सही आएंगे उसके। बताइए, अभी मैंने आपको बताया था कि इनमें से एक ऐसा, इनमें से एक ऐसा fertilizer है जो हड्डी के चूरा से बनाया जाता है, हड्डियों को पीस कर बनाया जाता है और जिसमें फास्फोरस होता है। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम सुपर फॉस्फेट कहते हैं। क्या कहते हैं? सुपर फॉस्फेट कहते हैं। D will be the right answer. अभी मैं इसको बता के आया हूं आपको, राइट। अमोनियम सल्फेट नाइट्रोजन है, यूरिया में नाइट्रोजन है, अमोनियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन है। यूरिया के बारे में मैंने आपको क्या बताया? सबसे पहला एक, एक तरीके से कार्बनिक बनाया गया था, सबसे पहला ऑर्गेनिक सब्सटेंस जो बनाया गया है लैब में, इसका फॉर्मूला क्या होता है? एन एच फोर का होल ट्वाइस और साथ में क्या लगा होता है? सीओ लगा होता है। ये फॉर्मूला यूरिया का होता है, ठीक है। तो सुपर फॉस्फेट व्हाइट, व्हाइट कलर का होता है, ठीक है। तो सुपर फॉस्फेट एक फॉस्फेरिक उर्वरक है, जबकि अमोनियम सल्फेट नाइट्रेट सारी नाइट्रोजन है, याद रखेंगे। आगे चलें, अगला प्रश्न, which of the following functional group of the carbon, ये तो, ये तो नहीं, ये तो गलत क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला सही है, ये कल का क्वेश्चन आ गया ध्यान से। साबुन का सामान्य सूत्र क्या होता है? जो हम साबुन यूज करते हैं घरों में, कोई लक्स यूज करता है, कोई ब्रीज यूज करता है, कोई सेवलॉन यूज करता है, कोई पियर्स यूज करता है, लेकिन चाहे आप जिंदगी भर साबुन रगड़ो, आपका कलर कभी भी गोरा नहीं हो सकता, आप चंदन सी खूबसूरती नहीं आ पाएगी, चांद सी खूबसूरती नहीं आएगी, चाहे आप जिंदगी भर साबुन रगड़िए, क्योंकि साबुन केवल और केवल जो स्किन के ऊपर की डर्ट है, जो गंदगी है, जो, अ, ऑर्गेनिक सब्सटेंस, जो ऑयल है, उसे रिमूव करता है, आपकी कलर के, आपकी स्किन के कलर को प्रभावित नहीं करता। साबुन क्या है? साबुन nothing is a long chain of higher fatty acid. Higher fatty acid की एक लॉन्ग चेन होती है जिसका फॉर्मूला होता है R C double O N A. R क्या है? एक कार्बोनिल ग्रुप है। तो राइट आंसर कौन सा होगा? C will be the right. अगर हम साबुन की बात करें तो साबुन is donated by R double R C double O N, where R is any long chain alkyl group consisting of 12 to 18 carbon. मतलब साबुन में लगभग 12 से लेके 18 कार्बन की लॉन्ग, लॉन्ग चेन होती है। अलग-अलग तरीके के साबुन की अलग-अलग तरीके की लॉन्ग चेन, लेकिन Detergent यूज होता है। Some common example of the fatty acid that are used in the soap are stearic and having chemical formula C seventeen H thirty-five.
C double O H. Mostly जो साबुन होते हैं उनका chemical formula C seventeen H thirty five C double O H होता है, लेकिन ये एच नहीं होता है। इसमें क्या होता है, देखो ध्यान से देखना, C seventeen H thirty five C double O N A C double O H है, और इसे हम एन ए ओ एच के साथ में रिएक्शन करा देते हैं, इसे हम एन ए ओ एच के साथ में रिएक्शन करा देते हैं। तो ये वाला जो एच है और ये वाला जो एन, ये वाला जो ओ एच है, ये दोनों आपस में मिल जाते हैं, ये दोनों आपस में मिल जाते हैं और मिलके वाटर बना लेते हैं। और ये जो Na है ये यहाँ पे जाके अटैच हो जाता है, तो क्या बन जाता है, C thirty five C C seventeen C seventeen H thirty five C double O N A और साथ साथ में एन ए ओ एच बन जाता है, साथ साथ में एच टू ओ बन जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई, ये हमारा फॉर्मूला बन गया। अब क्वेश्चन ये भी बनता है कि सी डबल ओ एच ये क्या है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये क्या है, ये तो हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है, याद रखना ये चीज है। तो साबुन क्या है, साबुन is a long chain of higher fatty acid. अगला प्रश्न, ठीक है, ये क्वेश्चन बता चुका हूं मैं। Which base is generally formed in soap, आपको बताना है कि साबुन में मुख्यतः कौन सा क्षार का उपयोग किया जाता है। अभी मैं बता के आया हूं, गलती नहीं करेंगे। साबुन में किस क्षार का उपयोग किया जाता है, कौन सा क्षार पाया जाता है। साउंड प्रॉब्लम हो रहा है क्या? एक मिनट, हो सकता है लाइट गई है तो अचानक से साउंड प्रॉब्लम होने लगा हो। साउंड प्रॉब्लम हो रहा है क्या? सही तो है? हेलो, अभी तो सही आ रहा है। तुम लोग बहुत साउंड प्रॉब्लम होता है। अब क्लियर है भाई, अब नहीं बोलना साउंड प्रॉब्लम, ठीक है। तो sodium hydroxide is the right answer, अभी मैंने बताया सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग करते हैं, ठीक है भाई। Next question, What is washing soda? आपसे कह रहा है कि वॉशिंग सोडा क्या होता है, जिसे हम धावन सोडा भी कहते हैं। कास्टिक, कास्टिक सोडा थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन इसे हम धावन सोडा या कपड़े धोने वाला सोडा कहते हैं। तो आपने देखा होगा घरों में Detergent आता है, सर्फ एक्सल है, बंदर छाप है, ये है वो है। बंदर छाप सबसे बढ़िया साबुन लगता था मुझे। खुद भी इंसान नहाता, इंसान भी नहाता था, कपड़े भी धोता था, गाय भैंस भी धुल देता था, और किलो के हिसाब से आता था इतना बड़ा साबुन, काट काट के दिन भर हमेशा जिंदगी भर यूज करते रहो। तो धावन सोडा क्या है? कुछ भी नहीं है, जिससे हम कपड़े धुलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O, ये इसका फॉर्मूला होता है। N A two C O three dot ten H two O, ये इसका फॉर्मूला होता है, जिसे हम धावन सोडा कहते हैं, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा? Sodium, sodium carbonate, D is the right. क्या कहते हैं इसे? Sodium carbonate, D will be the right answer. सबका आंसर सही है, sodium carbonate. The synthetic detergent are prepared from, आपको बताना है कि जो Detergent होते हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं, सिंथेटिक Detergent को हम किस तरीके से बनाते हैं। ऑलरेडी इसके बारे में भी मैं आपको बता चुका हूं। सर जी मैंने पंद्रह दिनों में अस्सी हजार कमा लिया। भैया ऐसा क्या कर रहे हो यार, हमको भी बताओ। अगर, अगर ऐसा कोई काम कर रहे हो तो हमको भी बताओ कि तुमने पंद्रह दिन में अस्सी हजार कैसे कमा लिया। बस चेन मार्केटिंग मत कहना यार, बस चेन, चेन मार्केटिंग के लिए मत कहना। <laughs> बाकी, बाकी हम कुछ भी कर देंगे। क्या कर रहे हो आजकल ऐसा तुम? तुम्हारी सफलता का राज कहाँ छिपा है, सबको बताओ जरा secret. So, uh, the synthetic detergent are prepared from sodium salt of higher fatty acid, so potassium salt of higher fatty acid, hydrocarbon of petroleum and तो sodium salt of higher fatty acid, this is the right answer. B answer सही हो जाएगा, ठीक है दोस्त मेरे, इसी को कहते हैं Detergent, ठीक है, ऑलरेडी बता चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सा साबुन का एक सह उत्पाद है? जब साबुन बनाया जाता है ना तो उसमें बहुत सारी चीजें डाली जाती है। हमारे यहाँ उरई में हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है, जितने साबुन है, क्रीम है, ये सभी चीजें हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड बनाते हैं। ये जिस, ये कंपनी का नाम है यूनिलीवर लिमिटेड। ये कंपनी जिस भी देश में होती है उसी देश का नाम आगे जोड़ देती है। चाइना में रहेगी तो चाइना यूनिलीवर लिमिटेड हो जाएगी, राइट। अगर ये पाकिस्तान में जाएगी तो पाकिस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो जाएगी, लेकिन कंपनी अमेरिकन है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड जो कंपनी है इसमें साबुन बनता है। एक बार हम लोग विजिट पे गए थे तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि उसकी जो कॉस्ट है, साबुन बनाने की जो कॉस्ट है उसके कचड़े से आ जाती है। मतलब जो साबुन बिक रहा है वो प्रॉफिट में है। बात समझ रहे हो? जो साबुन बनता है उसका जो सह उत्पाद होता है, उसका जो बाय प्रोडक्ट होता है, उसका जो कचरा होता है, उसी से पूरी की पूरी कॉस्ट निकल आती है कंपनी की। उसके बाद साबुन जो मार्केट में बिक रहा है वो कंप्लीटली प्रॉफिट में है। और उसमें आपने देखा होगा कभी-कभी साबुन में लिखा होता है उसमें दूध मिल-, मिला है, किसी मलाई मिली है, किसी में शहद मिला हुआ है, किसी में बादाम मिले हुए हैं। कभी-कभी तो साबुन वाले बादाम डाल भी देते हैं, दिखते भी हैं वो, वो कुछ भी नहीं होता, वो एक कलर होता है, राइट। वो केवल और केवल कलर होता है। तो अगर हम बात करें इसका सह उत्पाद क्या है, तो सह उत्पाद होता है ग्लिसरीन। ये मार्केट में बेचा जाता है। ग्लिसरीन आपने देखा होगा, बॉडी में ग्लिसरीन का उपयोग करके अलग-अलग चीजें बनाई जाती हैं। तो ग्लिसरीन इसका एक सह उत्पाद है जिसको मार्केट में बेचकर साबुन का प्रॉफिट निकाल लिया जाता है। तो ग्लिसरीन आपको याद रखना है। मोदी जी आई एम अच्छा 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 ओके ओके, तो गोल्ड सिल्वर का ये मार्क वो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लिसरीन साबुन की प्रक्रिया के अंतर्गत उत्पादित सह उत्पाद है, ठीक है भाई। साबुन में एंटीसेप्टिक गुण, अलग अलग आपने देखा होगा, डिटेल आता है, सेवलॉन आते हैं, बहुत सारे साबुन ऐसे आते हैं जो एंटीसेप्टिक, आपको खुजली हो गया, दाद हो गया, कुछ भी हो गया, तो ऐसे में हम क्या करते हैं, इन साबुनों को लेके आते हैं। अब इसमें एक प्रोडक्ट, एक ऐसी चीज होती है जो एंटीसेप्टिक गुण देती है। क्या देती है? एंटीसेप्टिक गुण देती है। एंटीसेप्टिक अगर देखा जाए तो सबसे बढ़िया एंटीसेप्टिक नीम होता है। क्या होता है? नीम, याद रखना, बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक होता है नीम। और अगर हम साबुन की बात करें तो साबुन में जो चीज डाली जाती है एंटीसेप्टिक के लिए उसे कहते हैं बिथियोनॉल। क्या कहते हैं दोस्तों? Bithionol. A will be the right answer. तो जितना भी डिटॉल है, सेवलॉन है, इन सभी चीजों में आपको बिथियोनॉल करके एक कंपाउंड मिलता है और यही एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है हर एक साबुन। ठीक है भाई, मेरे बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? आगे चलें अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, साबुन लंबी श्रृंखला वाले के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। क्या क्वेश्चन पूछा गया है?
क्या हो गया भाई? सत्यनारायण आंसर दे रहे हैं बी। लंबी श्रृंखला वाले सोडियम और पोटेशियम के लवण होते हैं, तो किसके होते हैं? Carboxylic acid. D is the right answer. सबने आंसर सही दिया था। मैंने बताया था आपको ऐसी लंबी श्रृंखला होगी, ऐसे करके लंबी श्रृंखला होती है और लास्ट में लिखा होता है सी डबल ओ एन, ठीक है, बस यही है साबुन। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक रबड़। अब यहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है polymer. क्या कर दिया है? Polymer. ना व्हाट इज polymer, पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है। सो polymer क्या होते हैं? किसी भी एक छोटे केमिकल फॉर्म के एक लंबी जब चेन होती है तो उसे हम polymer कहते हैं। So long chain of monomer that is the polymer. Polymer कुछ भी हो सकता है, जैसे मान लीजिए अगर हम C S two double bond C S two करें, C S two double bond C S two, right, इसी की लंबी चेन होती चली जाएगी, है ना, इतनी लंबी चेन हो जाएगी कि मतलब खत्म ही नहीं होगी। तो इसे क्या कहते हैं? इसे हम पॉलीथीन कहते हैं, राइट। ये क्या है? इथीन है और उसमें लगा दो पॉली तो हो गया पॉलीथीन। जैसे जनरली जो मार्केट में आती है ना, हम सब्जी रख के लेके आते हैं, समोसा रख के लेके आते हैं, कोई भी सामान भर के लेके आते हैं, उसे क्या कहते हैं? पॉलीथीन। तो पॉलीथीन का मतलब क्या होगा? ये हमारा इथीन है, ये हमारा क्या है? C S two double bond C S two, ये हमारा इथीन है और इसमें बहुत सारी चेन जोड़ दो तो इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम पॉलीथीन कहेंगे। तो कहने का मतलब ये है, इसी तरीके से जो प्राकृतिक रबड़ होती है वो भी एक तरीके का polymer है, जो polymer आइसोप्रीन का बना होता है। किसका बना होता है? आइसोप्रीन का बना होता है। C will be the right answer. Mostly लोगों ने आंसर सही दिया, ठीक है भाई, बात समझ में आ गई। धन्यवाद अखिलेश राजपूत। अगला प्रश्न, तो अब आप देखोगे आइसोप्रीन का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये फॉर्मूला होता है आइसोप्रीन का, सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे सी, यहाँ पे एक एच टू लगा होता है, मतलब आप इसे आसान भाषा में समझोगे तो ये इस तरीके का बना होता है और इसमें यहाँ से सी एच टू और यहाँ से सी एच टू, यहाँ से लंबी चेन चलती जाती है। ये किसका है? नेचुरल रबड़ का फॉर्मूला है, ठीक है भाई मेरे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? Which of the following is not a natural polymer. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक नेचुरल polymer नहीं है। नेचुरल polymer नहीं है। नेचुरल polymer का मतलब जो प्रकृति में नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है, वो polymer नहीं है। कमेंट करिए फटाफट, क्या होगा आंसर? मोस्टली लोगों के आंसर सही आ रहे हैं।
सो राइट आंसर नायलॉन हो जाएगा। नायलॉन क्या है? नेचुरल polymer नहीं है, ये सिंथेटिक है, ठीक है, नेचुरल और सिंथेटिक। ऊन जो है वो नेचुरल polymer है, बाल भी एक polymer है, सिल्क ये भी नेचुरल है और चमड़ा ये भी नेचुरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नायलॉन सिक्स का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है, राइट। इसे हम पॉलीअमाइड कहते हैं, एडिपिक एसिड और उससे बना होता है, अभी मैं आगे जाके बताऊंगा आपको ये, इसे कहते हैं नायलॉन सिक्स सिक्स। तो ये स्ट्रक्चर होता है नायलॉन सिक्स सिक्स का। कभी आपको समझ में आ जाए तो ऐसे समझ लेना, ये स्ट्रक्चर जो है वो नायलॉन सिक्स सिक्स का होता है। ये बनता कैसे अभी मैं आगे जाके आपको ये चीज बता दूंगा, ठीक है, अभी मैं आगे जाके आपको ये चीज बता दूंगा। किस polymer का उपयोग रसोई के ऐसे बर्तन बनाने में किया जाता है जो खून खाना बनाने पर चपकते नहीं है? घरों में आपने इस तरीके के बर्तन देखे होंगे ना जो काले कलर के होते हैं, जिनमें हम ऑमलेट बनाते हैं वो भी नहीं चपकता है, सब्जी बनाते हैं वो भी नहीं चपकती है, कोई भी चीज बनाते हैं तो वो स्टिक नहीं करती है, है ना। अगर भाई मोस्टली जो चीजें होती हैं वो स्टिक करने लगती हैं। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन से ऐसे बर्तन हैं जो खाना बनाने पर चपकते नहीं है। शशि ने आंसर दिया है, डीजे ने आंसर दिया है, प्रियंका ने आंसर दिया है, चंद्रकांता ने आंसर दिया है, किम जोंग यूंग ने आंसर दिया है। पंद्रह का आंसर सी है, नॉन स्टिक, <laughs> इसे हम टेफ्लॉन कहते हैं, ठीक है। देख रहे हो किम जोंग यून भी देख रहे हैं क्लास को, तो काफी सारे लोग जो है क्लास में जुड़े हुए हैं। <laughs> राइट आंसर टेफ्लॉन हो जाएगा, ठीक है भाई मेरे। इसी तरीके से पॉलीस्टाइरीन होता है, पॉलीस्टाइरीन से बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं घरों में, जो बॉटल्स वगैरह होती हैं, ये देखिए इसे टीएफ कहते हैं ना, पॉलीस्टाइरीन वगैरह। इसी तरीके से आपने बैकलाइट देखा होगा, बैकलाइट के क्या बनते हैं, इसके जो, जो हैंडल होते हैं ये भी इसके बनते हैं। घरों में जो अप, जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं वो भी बैकलाइट के बनते हैं। नेक्स्ट पार्ट, तो टेफ्लॉन एक है जिससे टेफ्लॉन, ये आप देख रहे हैं जो बर्तन, ये किससे बना हुआ है, ये टेफ्लॉन से बना हुआ है, और जो हैंडल होते हैं वो भी टेफ्लॉन के बने होते हैं। बुलेट प्रूफ ग्लास बनाने में किस polymer का उपयोग किया जाता है? देखो दो चीजें हैं, अगर हम बुलेट प्रूफ की बात करें, अगर हम बुलेट प्रूफ की बात करें तो बुलेट प्रूफ में एक तो ग्लास आता है और दूसरा जो है वो कपड़ा आता है, जिसे हम कहते हैं फाइबर, जिसे हम कहते हैं फाइबर। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए ग्लास को लेकर, ठीक है, तो जो फाइबर होता है इसे कहते हैं कैबलार। क्या कहते हैं भाई मेरे? कैबलार। और जो ग्लास होता है इसे कहते हैं लैक्स। See the right answer. Nylon जो बता रहे हैं गलत है भैया, इसे लेक्सन कहते हैं। तो अगर हम बात करें, ये देखो आप देख रहे हो आप, जो गाड़ियां आती है ना बुलेट प्रूफ गाड़ियां, बड़ी बड़ी गाड़ियां, मर्सिडीज है, ये है प्रधानमंत्री गाड़ी, किसी चीफ मिनिस्टर की गाड़ी, किसी बड़े अधिकारी की गाड़ी, वो सारी की सारी बुलेट प्रूफ होती हैं। तो इनमें जो कांच लगाया जाता है वो लेक्सन का होता है। इसे क्या कहते हैं? लेक्सन कहते हैं। बहुत सारी पतली पतली लेयर इसकी एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ऐसे बहुत सारी पचास साठ लेयर बना देते हैं। इससे क्या होती है, उसकी थिकनेस तो उतनी ही रहती है, लेकिन उसकी जो मजबूती है वो बढ़ जाती है। इसी तरीके से जो मटेरियल होता है उसे हम क्या कहते हैं, कभी भी आपसे पूछ लिया जाए कि जो जैकेट होती है वो किसकी बनती है, तो जो जैकेट बनती है उसे ये कहते हैं कैबलार का कपड़ा, Kevlar, K A V L A R. Next question, the pipe insulation के लिए किस polymer का उपयोग किया जाता है? घरों में पाइप का इंसुलेशन होता है ना, पाइप का इंसुलेशन होता है, किसी भी वायर का इंसुलेशन होता है, है ना। घरों में जो पाइपलाइन पड़ती है, सबमर्सिबल पड़ती है, या फिर जो, जो क्या कहते हैं प्लम्बिंग का कार्य होता है, तो उनमें जो भी पाइपें आती हैं उन वो पाइप किसकी बनी होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो पीवीसी की बनी होती है, पॉलीथीन की बनी होती है, टेफ्लॉन की बनी होती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप जो भी जब भी वायर खरीदने जाओगे तो उसमें लिखा होता है कि ये पीवीसी का वायर है, पॉलीविनाइल क्लोराइड का वायर है। जितने भी वायर होते हैं वो सभी किसके बने होते हैं, पीवीसी के बने होते हैं, क्योंकि ये गर्म होने पर, गर्म होने पर खराब नहीं होते हैं, पिघलते नहीं हैं। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि वायर गर्म होकर खराब हो जाए, ठीक है। और दूसरी चीज, पानी, पानी से खराब नहीं होते। तो पीवीसी से हम क्या-क्या चीजें बनाते हैं, तो पीवीसी हम बॉटल्स बनाते हैं, फूड की जो पैकेजिंग होती है वो भी करते हैं, कार्ड्स बनाते हैं, ये सभी चीजें पीवीसी की बनाई जाती हैं। और अगर रिजिड पीवीसी है तो उससे हम क्या बनाते हैं, तो उसकी आप देख सकते हैं घरों में जो भी पाइपलाइंस आती हैं सारी की सारी पीवीसी की होती हैं, पाइपलाइन है, वायर है, राइट, ये सभी पीवीसी की बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसे polymer का नाम बताएं जिसमें मजबूत इंटर, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं, मजबूत इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। तो अगर बीच में हमें ज्यादा अच्छा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स चाहिए, इसका हम कहाँ यूज कर सकते हैं, कपड़े बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। अब देखते हैं कितने लोग दिमाग लगा सकते हैं। इनमें से कौन सा मोनोमर है, ललित का सी आंसर आया है, कविता का ए आंसर आया है, लिखन का बी आंसर आया है। और कोई बच्चा जो आंसर देना चाहता है? प्रियंका का ए है, ऋषभ का बी है, शिवशंकर का ए है, नमिता का ए है, किम जोंग यून का डी है, शशि का डी ए है, चंद्रकांता का डी है, डीजे का बी है। The right answer is right answer is polyester. Polyester is the right answer. मैंने क्या कहा था, कपड़े बनाए जा सकते हैं, टेफ्लॉन के कभी भी कपड़े नहीं बनते, राइट। विनाइल रबर के कभी कपड़े नहीं बनते, पॉलीप्रोपिलीन के कभी कपड़े नहीं बनते। कपड़े किसके बनते? पॉलिस्टर के बनते। याद रखना, पॉलिस्टर है, रेयॉन है, इन सभी के कपड़े बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोडा की बोतलें किसकी बनाई जाती हैं? सोडा की बोतलें, ये सब सोडा की बोतलें ही हैं, घरों में आपने देखा होगा सोडा वाटर जो आता है उसके बहुत जो बॉटल्स होती हैं, तो ऐसी बहुत सारी चीजें घरों में फ्रिज की जो बोटल्स होती हैं वो भी इसी से बनती हैं। तो सोडा की जो बॉटल्स हैं वो किसकी बनाई जाती हैं? पॉलीथीन टेराथाइलेट की बनती हैं। पॉलिस्टर का तो कपड़ा बनता है, इसका तो कपड़ा बनता है। पॉलीस्टाइरीन हो गया और पॉलीस्टाइरीन ब्यूटाडाइन हो गया। हाँ, नेटवर्क की प्रॉब्लम काफी जगह पर है, मैं समझ सकता हूं, बट कोई बात नहीं, जितना आप कर पा रहे हो उतना करो, जिनका नेटवर्क आ रहा है उतना करिए। क्या आंसर आया? शिवराज सिंह राजपूत ये आंसर दे रहे हैं, शिवशंकर ये आंसर दे रहे हैं, नमिता ये आंसर दे रही है, किम जोंग सी आंसर दे रहे हैं। राइट आंसर बनेगा दोस्तों। तो सोडा की बोतलें किससे बनती हैं? तो ये बनेगा polythene terephthalate. A will be the right answer. Polythene terephthalate से मुख्य रूप से सोडा की बोतलें बनाई जाती हैं, इसे हम कहते हैं पीईटी। क्या कहते हैं? पीईटी, पॉली, पॉली पीईटी, आप याद रखना इस चीज को। और ये आप जो जितनी बोतलें आप देख रहे हो ये सब इसी से बनती हैं, राइट। तो पीईटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसी के बहुलीकरण से पीवीसी बनता है। आपको बताना है कि पॉलीविनाइल क्लोराइड का मोनोमर क्या है, पीवीसी का मोनोमर क्या है? पॉलीविनिल क्लोराइड, इसका मोनोमर क्या है? प्रोटीन इसका मोनोमर है, विनिल क्लोराइड इसका मोनोमर है, स्टायरीन इसका मोनोमर है, या फिर एसिटिलीन इसका मोनोमर है। तो वैसे ही समझ में आ रहा है भाई, पीवीसी का फुल फॉर्म अपन निकाल लोगे तो भी आपको आंसर मिल जाएगा, polyvinyl chloride, vinyl chloride is the right answer. अब विनिल क्लोराइड कैसा होता है तो ये आप देखो, इसमें क्या ऐसा होता है, पॉलीविनिल क्लोराइड सी एच टू होता है, फिर डबल बॉन्ड सी एच होता है और इसी में क्लोरीन लगा होता है। इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे इथाइलिन क्लोराइड। क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे इथाइलिन क्लोराइड, है ना, या फिर क्लोरोइथेन भी बोल सकते हैं, इथाइलिन होगा, है ना, क्योंकि डबल बॉन्ड है। अच्छा, इसी में क्या करते हैं फिर आगे जाके दूसरा भी होता है तो ये जुड़ती चली जाती है चेन, आप देख लो इसी तरीके से चेन जुड़ती चली जाती है, इसे ही हम क्या कहते हैं, तो विनिल क्लोराइड और विनिल, विनिल डाइन क्लोराइड, इन दोनों को मिला के पॉलीविनिल क्लोराइड बनाया जाता है, ठीक है। टेफ्लॉन नामक प्लास्टिक का निर्माण किस यौगिक के बहुलीकरण के कारण होता है? अब आपको टेफ्लॉन का, अब आपको टेफ्लॉन का मोनोमर बताना है जिससे टेफ्लॉन मिलकर बनता है। सुरसुड़ी तो एकदम झड़ी लगा दिया है बीबी करके, बस सुरसुड़ी मैं समझ गया तुम्हारी भावनाओं को। हाँ सुरसुड़ी छा गए कमेंट बॉक्स में। <laughs> सही है बेटा, सही है। तो टेफ्लॉन का क्या मोनोमर होता है? तो टेफ्लॉन का मोनोमर होता है tetrafluoroethylene. D is the right answer, tetrafluoroethylene is the right answer. ये है सी एफ, तो ये सी एफ टू, यहाँ पे एक सी, एक एफ फ्लोरीन होता है, यहाँ पर एक फ्लोरीन होता है, फिर बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, फिर यहाँ पर एक फ्लोरीन होता है, फिर यहाँ पर एक फ्लोरीन, ठीक है। ये इसी तरीके से चेन आगे बढ़ती जाती है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, टेट्राफ्लोरोइथाइलिन, ठीक है, टेट्राफ्लोरोइथाइलिन। तहलका मचा रखा है, सही बात है। सुरसुड़ी जब फॉर्म में आता है तो फिर कुछ दिखता नहीं है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, बरसाती रेनकोट इज मेड फ्रॉम। आपको बताना है कि जो बरसाती होती है, जो बरसात में लोग यूज करते हैं, वो किसकी बनी होती है? पॉलीथीन की बनी होती है, पॉलीस्टायरीन की बनी होती है, पॉलीकार्बोनेट की बनी होती है, या पॉलीक्लोरोइथेन की बनी होती है। बरसाती या फिर रेनकोट किसका बना होता है? सुरसुड़ी कह रहा है कि नेटवर्क इशू है, एक कमेंट करने पर तीन पर तीन चार बार जा रहा है। सही कह रहा है लड़का। प्रियंका ने बी दिया है, शिवराज राजपूत ए दे रहे हैं, प्रियंका शर्मा बी दे रही हैं, ऋषभ पटेल बी दे रहे हैं। तो बरसाती किसने, किससे बनाया जाता है? कमेंट करो फटाफट।
बरसाती किससे बनाया जाता है? क्या लाइट भी चली गई अचानक से? तो बरसाती बनाई जाती है पॉलीस्टाइरीन से। B is the right answer. Polythene से आप जानते हैं क्या चीज बनाई जाती है, तो polystyrene will be the right answer. ये पॉलीस्टाइरीन है। अब देखो इस तरीके के जो, जो कपड़े होते हैं, इसे कुछ लोग पैरासूट भी कहते हैं, तो पैरासूट का जो कपड़ा होता है वो भी पॉलीस्टाइरीन का बनाया जाता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं चश्मे वगैरह जो होते हैं ये भी पॉलीस्टीन के बनाए जाते हैं। इसके अलावा आप हेलमेट वगैरह जो देखते हैं ये भी पॉलीस्टीन का बनाया जाता है, है ना। तो बहुत ये जो कैसेट वगैरह है ये भी पॉलीस्टीन की बनाई जाती है। तो बहुत सारी चीजों में हम पॉलीस्टाइरीन का उपयोग करते हैं। ठीक है भाई मेरे, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा प्लास्टिक खाने के पदार्थ को पैक करने में प्रयोग किया जाता है? तो जो भी हम खाना वगैरह लाते हैं, कभी आपने देखा होगा तो खाने को पैक किया जाता है, सिल्वर कलर का होता है, है ना। जब भी खाना पैक करते हैं तो उसी में डाल देते हैं खाना, सिल्वर कलर का होता है, चांदी तरह, तरह, तरह का लगता है। तो वो जो, जो पैकेजिंग है वो किस तरीके के, आ, प्लास्टिक्स का उपयोग किया जाता है? तो पॉलीविनाइल क्लोराइड का उपयोग करते हैं, पॉलीप्रोपाइलीन का उपयोग करते हैं, पॉलीइथाइलीन का उपयोग करते हैं, या फिर टेट्राफ्लोरो फ्लोरोइथाइलीन का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करके खाने का पैकेट बनाया जाता है? ऑलरेडी इसका आंसर मैं अभी दे के आया हूं आपको, थोड़ी देर पहले ही मैंने इसका आंसर दिया था। आंसर हो जाएगा पॉलीविनाइल क्लोराइड। इसका आंसर मैंने अभी आपको बताया था कि पीवीसी का उपयोग ही, सॉरी पॉलीइथाइलीन नॉट पॉलीविनाइल, जिसे कहते हैं पीईटी, वो लिखा नहीं था, पॉलीइथाइलीन, यही है पीईटी, पूरा नाम नहीं लिखा है, पॉलीइथाइलीन टेराथाइलिन, पूरा इसका नाम है पॉलीइथाइलीन टेराथाइलिन। तो जो पीईटी होता है उसी से उपयोग हम क्या करते हैं, फूड पैकेजिंग किया जाता है ताकि ग्लास क्लियर क्वालिटी हो, that require the glass clear quality, food packaging में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे सिंथेटिक polymer का नाम बताएं जो प्राकृतिक रबर के जैसा दिखाई देता है। ऐसे सिंथेटिक polymer का नाम बताएं जो प्राकृतिक रबड़ का रबड़, प्राकृतिक रबड़ के जैसा दिखाई देता है। पॉलीप्रो-, पॉलीप्रोपीन है, नियोप्रीन है, नाइलॉन है या फिर क्लोरोप्रीन है। क्या आंसर बनेगा, कमेंट करो फटाफट। Name the synthetic polymer which is which resembles a natural rubber.
हाँ, अग्निरोधक बस पॉलीकार्बोनेट के बने होते हैं, सही है, बिल्कुल सही होता है शिवराज सिंह राजपूत। क्या आंसर होगा बताइए फटाफट, क्या आंसर बनेगा? ऐसे सिंथेटिक polymer का नाम बताएं जो प्राकृतिक रबर के जैसा दिखाई देता है। तो आंसर होगा neoprene. Neoprene same to same कैसा दिखाई देता है? प्राकृतिक रबर का तरह दिखाई देता है। तो आपने देखा होगा जो गोताखोर या जो स्विमिंग करने वाले जो लोग होते हैं, गोताखोर या फिर जो स्विमिंग जैकेट होती हैं वो इसी की बनाई जाती हैं। तो गोताखोर वाली जैकेट या फिर जो स्विमिंग जैकेट होती हैं वो नियोप्रीन की बनाई जाती हैं। ये एक सिंथेटिक polymer है जो कि प्राकृतिक रबड़ के जैसा दिखाई देता है। ठीक है भाई, मेरे बात समझ में आ गई। So this is neoprene. Next question, thermoplastic polymer का नाम बताएं। आपको थर्मोप्लास्टिक polymer का नाम बताना है। बैकेलाइट, मेलामाइन, पॉलीथीन या फिर टेफ्लॉन। बताइए थर्मोप्लास्टिक polymer का नाम बताइए। सब आंसर गलत हो रहे हैं आप लोगों के, एक भी सही आंसर नहीं निकल रहा है। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक और थर्मोप्लास्टिक का डिफरेंस क्या है वो भी मैं आपको बता दूंगा, पहले इसका आंसर दीजिए। कुछ ए आंसर दे रहे हैं, राइट आंसर है टेफ्लॉन। सभी का आंसर गलत है, D is the right answer. अब देखो थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का डिफरेंस क्या है। अगर हम बात करें थर्मोप्लास्टिक का तो ये डक्टाइल होता है और अगर आप इसे गर्म करोगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। प्लास्टिक होती है ना, गर्म करोगे सॉफ्ट हो जाएगा। ये प्लास्टिक है, इसे आप गर्म करोगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, राइट। लेकिन जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होती है इसे गर्म करने पर ये हार्ड और ब्रिटल हो जाती है। कैसी हो जाती है? हार्ड और ब्रिटल हो जाती है, मतलब सॉफ्ट होगी ही नहीं, वो सीधे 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 टूटने लग जाएगी। तो यही इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस है, राइट। इसके अलावा अगर इसकी एग्जाम्पल की बात करें थर्मोप्लास्टिक की, तो पॉलीथीन इसका एग्जाम्पल है, पॉलीप्रोपाइलीन इसका एग्जाम्पल है, पॉलीकार्बोनेट इसका एग्जाम्पल है। और अगर हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की बात करें तो इसमें vulcanise rubber, polyester, resin, phenolic resin, ये सारे के सारे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के एग्जाम्पल है। रस्सी बनाने के लिए किस polymer का उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन समझ में आ गया। रस्सी बनाने के लिए हम किस polymer का उपयोग करते हैं? Which polymer is used to make the rope? Polypropene, polyester, polystyrene या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं।
बताइए, रस्सी बनाने के लिए किस polymer का इस्तेमाल किया जाता है? पॉलीप्रोपीन, पॉलिस्टर, पॉलीस्टाइरीन। तो दोस्तों पॉलीस्टाइरीन या पॉलिस्टर, रस्सी, रस्सी पॉलिस्टर से बनती है। राइट आंसर कौन सा बन जाएगा? B will be the right answer. अभी मैंने आपको बताया था रस्सी का कपड़ा भी होता है, इस पॉलिस्टर का कपड़ा भी होता है और पॉलिस्टर की रस्सी बनाई जाती है। तो जितनी भी रस्सियां आप प्लास्टिक की देखते हैं वो सारी सारी पॉलिस्टर की होती है। प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? Which gas is produced from the plastic. तो अगर प्लास्टिक को गर्म किया जाए, प्लास्टिक को अगर, अ, जो है अलग-अलग तरीके के फॉर्म में कन्वर्ट किया जाए तो कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी? पॉलीनाइट्रोजन प्रोड्यूस होगी, पॉलीहाइड्रोजन प्रोड्यूस होगी, पॉलीक्लोराइड प्रोड्यूस होगी या फिर पॉलीइथाइलिन प्रोड्यूस होगी। कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी अगर इसे गर्म किया जाए? बताइए answer. Which gas is produced from the plastic? Which gas is produced from the plastic? तो फाइटर ए आंसर दे रहे हैं, डीजे सी आंसर दे रहे हैं, पॉलीक्लोराइन, सुश्री डीजे काफी सारे आंसर दे रहे हैं। भाई मेरे पॉलीथीन की बात हो रहा है, प्लास्टिक को क्या कहते हैं? पॉलीथीन कहते हैं। तो ऑलरेडी लिखा हुआ है पॉलीथाइलिन, समझ नहीं पा रहे हो आप लोग। प्लास्टिक को हम क्या कहते हैं? पॉलीथीन ही तो कहते हैं, कहते हैं कि नहीं कहते हैं? अगर हम प्लास्टिक को पॉलीथीन कहते हैं तो डेफिनेटली बनेगा भी यही, तो D I will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रेयॉन के निर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? Which of the following is used as the raw material for the manufacture of rayon? इनमें से रेयॉन के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? कमेंट करो फटाफट। रेयॉन के रूप में, रेयॉन क्या है? एक प्राकृतिक, रेयॉन एक प्राकृतिक बहुलक है। प्राकृतिक बहु-, बहुलक बोले तो नेचुरल polymer है, नेचुरल polymer है।
ठीक है ना, क्या आंसर होगा? Cellulose will be the right answer, cellulose will be the right answer. भाई प्राकृतिक कह रहे हैं तो प्राकृतिक तो यहाँ पे केवल सेलुलोज ही है, तो cellulose will be the right answer. प्राकृतिक रबड़ का वल्कनाइजेशन करने के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त की जाती है? प्राकृतिक रबड़ को वल्कनाइज करने के लिए हम क्या उपयोग करेंगे? उसे सल्फर के साथ में गर्म करेंगे, उसे कार्बन ब्लैक के साथ में गर्म करेंगे, उसे क्लोरीन गैस के साथ मिक्स कर देंगे, या फिर उसे डाईफिनाइल लैमिन के साथ में ऐड कर देंगे। क्या किया जाए प्राकृतिक रबड़ के साथ में ताकि उसका वल्कनाइजेशन हो सके? कल ही पढ़ा था, बहुत सही। Heating with sulphur is the right answer. Sulphur के साथ में गर्म करने पर प्राकृतिक रबड़ का वल्कनाइजेशन किया जाता है। A will be the right answer. अगला प्रश्न, हेक्सामिथाइलिन और एडिपिक एसिड के संघनन से प्राप्त polymer कौन सा होता है? हेक्सामिथाइलिन और क्या डालना है? एडिपिक एसिड, दोनों को मिलाकर कौन सा polymer बनेगा? टॉलेंस बनेगा, बैकलाइट बनेगा, नायलॉन बनेगा या फिर टेरलिन बनेगा? बताइए फटाफट आंसर क्या होगा। कौन सा polymer बनता है? Which polymer is produced from condensation of hexamethylene and adipic acid? Answer आ रहा है nylon 66 will be the right answer. अब जरा ध्यान से देखना है, ये है हमारा एडिपिक, ये क्या है हमारा एडिपिक एसिड, ये है हमारा हेक्सामिथाइलिन डाई अमीन। एक अमीन इधर है, एक अमीन इधर है और हेक्सामिथाइलिन चार मिथाइल है। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन और छह कार्बन। कितने कार्बन है? छह कार्बन है, तो इसीलिए हेक्सामिथाइलिन डाई अमीन। जब इसके साथ में रिएक्शन होता है दोस्त, तो एक OH यहां से हटता है और एक H यहां से हटता है। इन दोनों को अगर हटा दिया जाए तो यहां से ये वाला जो पार्ट है, ये वाला NH वाला जो पार्ट है वो यहां जुड़ जाएगा। देखो जुड़ गया, यहाँ पे क्या बचा? NH बचा। तो ये वाला जो पार्ट है वो C डबल बॉन्ड O के साथ में सीधे सीधे जुड़ जाएगा, तो C double bond O NH के साथ में जुड़ जाएगा और इसे हम कहते हैं नाइलॉन सिक्स, ठीक है। और बचेगा क्या? बचेगा वाटर। तो वाटर बाहर निकल जाएगा। वाटर कहां से आया? OH इधर है और H इधर है।
ठीक है, तो वाटर बाहर निकल जाता है और नाइलॉन सिक्स सिक्स बन जाता है। निम्नलिखित में से किस विस्फोट का नाम नोबेल तेल है? नोबेल ऑयल किस विस्फोट को कहा जाता है? टीएनजी ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, टीएनपी कुछ नहीं होता है, टीएनटी ट्राई नाइट्रोटोलुइन। बताइए नोबेल ऑयल किसे कहा जाता है? Which of the following is known as the noble oil? इनमें से किसे नोबेल ऑयल कहा जाता है? बोलिए। सोनू कुमार टीएनजी बता रहे हैं, तो TNG will be the right answer. क्या होता है टीएनजी? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, ये एक तरीके का विस्फोटक है, ठीक है, एक तरीके का विस्फोटक है। तो टीएनजी ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन यह रंगहीन तेल तरल होता है जिसका उपयोग बारूद बनाने में किया जाता है। टीएनजी को नोबेल ऑयल भी कहा जाता है और इस विस्फोटक का आविष्कार 1846 में किया गया। आरडीएक्स का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? आरडीएक्स अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा डायनामाइट का उपयोग किया, डायनामाइट का इन्वेंट, इन्वेंशन किया। So dynamite was invented by Alfred Nobel, right. फिर सैडी के द्वारा, वर्गी-, अ, वर्गीयस के द्वारा, या फिर बाय द लॉन्ग, लॉन्गिंग हैंगिंग्स। ये थोड़ा इंग्लिश गलत है कि हिंदी के द्वारा हंस हैनिंग के द्वारा, हंस हैनिंग होगा, इंग्लिश गलत लिख गया है वो, तो आंसर होगा डी, हैनिन के द्वारा। डी विल बी, इनका पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम है जॉर्ज फ्रेडरिक हैनिन ना, ये गलत है, George Frederick Henning will be the right answer. इन्होंने आरडीएक्स का उपयोग किया था पावरफुल 1898 में, जॉर्ज फ्रेडरिक हेनिंग और जर्मनी, जर्मनी के थे ये। Patented in 1988 but used in the until World War Second, दूसरी वर्ल्ड वॉर तक इन्होंने उपयोग किया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक विस्फोटक नहीं है? Which of the following is not a explosive? इनमें से कौन सा एक एक्सप्लोसिव नहीं है? सर जी लैपटॉप में एलईडी कनेक्ट करने के लिए कौन सा वायर आती है? पता नहीं भाई मेरे।
बताइए। टीएनटी ट्राइनाइट्रोटोलुइन विस्फोटक है, टीएनजी ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन विस्फोटक है, आरडीएक्स विस्फोटक है, लेकिन नाइट्रोक्लोरोफॉर्म ये एक विस्फोटक नहीं। D will be the right answer. ठीक है दोस्तों, तो ये जो है आज की क्लास में जितने भी इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। हाँ, क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किसको विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है? बताओ जरा, इनमें से ऐसी कौन सी चीज है जिसका हम उपयोग विस्फोटक की तरह करते हैं? हाँ, नाइट्रोक्लोरोफॉर्म एक सेडेटिव है, बिल्कुल सही है, निश्चेतक कहते हैं इसको। एक क्वेश्चन और बताओ अभी, थैंक यू मत बोलो। किसको एक विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है? Nitroglycerine, trinitroglycerine, D is the right answer. ठीक है, D will be the right answer. तो आज की क्लास में हमने आपको चार पांच टॉपिक जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे वो करवा दिए। कौन कौन से टॉपिक हैं? एक तो polymer में, polymer में आसान क्वेश्चन थे उनको मैंने छोड़ दिया था, जो कि बढ़िया क्वेश्चन थे उनको ही मैंने रखा था, इसलिए आपको मोस्टली क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहे होंगे। polymer, दूसरी चीज, इसके अलावा मैंने Detergent के बारे में आपको बताया, Detergent और सोप बता दिया मैंने आपको, है ना। आज केमिस्ट्री खत्म हो गई आपकी पूरी, नेक्स्ट से बायोलॉजी स्टार्ट करेंगे। तो polymer हो गया, Detergent और सोप हो गया। इसके अलावा तीसरे नंबर पे आ जाता है हमारा, आप आ, क्या मैंने बताया था, polymer हो गया, Detergent हो गया, fertilizer, fertilizer मैंने करा दिया आपको, और साथ साथ में एक्सप्लोसिव भी करा दिया। ठीक है, तो आज की क्लास में आपकी कंप्लीट केमिस्ट्री ओवर हो चुकी है, अब केमिस्ट्री नहीं होगी। इन टॉपिक के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस जो है वो मैंने करा दिए, कंप्लीट हो चुका है, उन्हें रट लीजिएगा आप। ठीक है, अगर आप थ्योरी पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तीस से ज्यादा बैचेस हर वीक में शुरू होते हैं, तीन सौ से ज्यादा क्लासेस होती हैं और सत्तर से ज्यादा एजुकेटर आपको पढ़ाते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने पर आप किसी भी बैच में एनरोल कर सकते हैं, किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं, कितनी भी क्लास कर सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस है, है ना, कोई यहाँ पर रोक टोक नहीं है। और साथ साथ में बीस हजार से ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल जाते हैं जो आप ले सकते हैं। मेगा सब्सक्रिप्शन अभी आपका जो चल रहा है वो बारह महीने और चौबीस महीने का चल रहा है। मेगा सब्सक्रिप्शन में आपको चार महीने एक्स्ट्रा मिलते हैं और जो प्राइस है वो पांच हजार आठ सौ पचास रुपए है। बम्पर डिस्काउंट रेलवे एसएससी पे चल रहा है, जिसमें रेलवे डिस्काउंट में सेवेंटी परसेंट ऑफ है। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन आपको छह हजार छह सौ साठ रुपए का पड़ जाएगा। ठीक है भाई मेरे, बाकी प्राइसेस भी आप देख लीजिएगा। एक साल के सब्सक्रिप्शन पर चार महीने फ्री है। अगर ये सब्सक्रिप्शन फ्री में लेना चाहते हैं तो संडे के दिन 12 पीएम पर Unacademy के कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करें। अगर आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाता है तो अगर आपकी रैंक एक से लेकर तीन तक आती है तो आपको सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा, चार से लेकर दस आती है तो सेवेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप, ग्यारह से पचास आती है तो पचास परसेंट स्कॉलरशिप और इक्यावन से पांच सौ पर फिर पच्चीस परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी। कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करते समय आपको जो कोड यूज करना है वो है YOGENDRA। कौन सा कोड यूज करना है? YOGENDRA। अगर आपके पास टैलेंट है तो सब्सक्रिप्शन फ्री में। दूसरी चीज, अगर आप सब्सक्रिप्शन खरीदना चाहते हैं तो भी आप खरीद सकते हैं, राइट। बारह महीने का जो ऑफर है वो सबसे बढ़िया है, चौबीस चौबीस महीने का जो ऑफर है वो सबसे बढ़िया है। चौबीस महीने में टोटल जो फीस है वो सात हजार आठ सौ रुपए है, लेकिन आप मेरा कोड यूज करेंगे YOGENDRA तो दस परसेंट कम हो जाएगा, ये लगभग सात सौ अस्सी रुपए कम हो जाएगा। तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ ये आपका पड़ेगा। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें भी आप अगर कोड यूज करेंगे तो दो सौ तिरानवे रुपए पड़ेंगे, ठीक है। करना क्या है, आपको ईएमआई से अवेल करना है, हर महीने पैसा दो, दो सौ तिरानवे रुपए, बात खत्म हो गई, आराम से चलता रहेगा एक साल दो साल तक जितना भी चलना है, ठीक है भाई। तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करते हैं। रात वाली क्लास आज नहीं होगी, so there will be no class at nine thirty P M, ठीक है। अभी कुछ दिन तक रात वाली क्लास नहीं होगी, केवल सुबह ही क्लास होगी। रात वाली क्लास हम एक जुलाई के बाद से स्टार्ट करेंगे, नाइन थर्टी वाली क्लास हम एक जुलाई के बाद से स्टार्ट करेंगे। अभी केवल सुबह क्लास चल रही है, वो भी है इलेवन टेन थर्टी पर, ठीक है। टेन थर्टी पर सुबह क्लास चल रही है, रात में कोई क्लास नहीं है, ठीक है भाई मेरे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है। चलो गुड नाइट सभी को, बाय बाय सभी को, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, धन्यवाद सभी को, thank you all, bye bye. Morning time बता तो दिया मैंने, मॉर्निंग का जो टाइम है वो है टेन थर्टी ए एम, ये टाइम है सुबह का। तो जो सु-, जो नेक्स्ट जो क्लास होगी Unacademy के ऐप पर वो सुबह होगी साढ़े दस बजे। मैं बार बार डेली बता रहा हूं, आप लोग आ नहीं रहे हो। सुबह होगी क्लास दस बजे टेन थर्टी ए एम पर, कल टेन थर्टी ए एम पर होगी कल, ठीक है भाई मेरे। एग्जाम वाली न्यूज मैं बता रहा हूं आपको, ऑथेंटिक है, बहुत सारे हमारे दोस्त एडमिनिस्ट्रेशन में है, कोई आईएएस है, कोई पीसीएस है, तभी बता रहा हूं, ठीक है। चलो thank you all, bye bye.